देखें यहाँ पर क्लाश 10 के सामाजी विग्यान के पेपर में यहाँ पर पूछा जाता कि मानचित्र सम्बंधी प्रस्ण यहाँ पर पहला होगा 29 का कावाला होगा कि निमलिखित इस्थानों को भारत के दिये गए रेखा मानचित्र प्रेश्ट यहां पर 13 पर में यह आपको इस चिन द्वारा क्या है यहां पर द्वारा नाम सही दर्साई है उसके बाद ने सही नाम तथा सही इस्थान अंकन है तो आपको आध्याध्य अंक निरिधारित मतलब आपको मिलेंगे तो यहां पर 5 questions होंगे इनको आपको क्या करना होगा एक मानचितर मिलेगा उसमें आपको इसको भरना होगा उसके बाद में 29 का खाप उच्छा जाएगा और इसमें भी यहां पर क्या होगा यह चिन जो बने इन चिन द्वारा दर्सान होगा तो आज के इस वीडियो में आप लोगों बताऊंगा इसको जो मानचितर समंदी प्रसनाते इसको कैसे भरना है यह वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टन है बहुत सारे लोग इसको छोड़ देते हैं लेकिन आपको इसको छोड़ना नहीं यह 10 नंबर यह फ्री के 10 नंबर होते हैं बहुत ज्यादा बाकी चैनल पर पहले बारा है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि आपको कितना तयार करना उतना ही आप लोग जो तयार कर लेते हैं बस इतना ही आपके बोड़ एक्जाम की द्रट से बहुत ज्यादा इंपर्टन है और इतना ही पुचा जाएगा तो वीडियो को पूरा देखना सारी चीजह बताऊंगा कि कैसे मानचीत्र भरना उन्सी गल्तीक उन्स, वीडियो और को अच्छे वाच करना तभी समझ में आएगा तो यहां पर देखे, Q coming बढ़ Wanna तक में यहां पर पहला को a किक लृप सा ALC मten लेगा त आपको नाम नहीं डालना है और जैसे class 10th में तो यहाँ पर 10th कर देना है बाकी यहाँ पर roll number जो भी आपका है जैसे यहाँ पर suppose करी आपका roll number है एक दो उसके बाद में 3 फिर उसके बाद में 5, 7, 6 और 3 यहाँ पर 2 इतना आपका roll number यह roll number डाल दिया उसके बाद में अब इसमे कैसे भरना है ध्यान पूरोग वीडियो को देखना और आपको ही आपको बोड़िक जम में इसी प्रकार से भरना है ठीक है ये सारी चीजे कोई नहीं बताता मैं आप लोगों अच्छी तरीके से बताऊंगा तो पहला है वाहिस्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था और ये आपको इस चिन द्वारा आपको दरसाना है ध्यान लगना इस प्रकार से आपको चिन बनाना ये आपको ध्यान लगना है तभी आपको ये पूरे आध्यादे नमबर मिलेंगे कहां पर है यहां पर है तो इस परकार से करने के बाद और ऐसे गोला कर देना है जैसे जैसे बताया था से मुशी परकार से और ऐसे एरो करके और यहां पर आपको लिख देना है चमपारन यह भी आपको लिखना है और चीची राइटिंग में लिखना है यह आपको ध्यानक न पहला था तो यहां पर ऐसे पहला कर देना है क्योंकि इससे क्या होगा एक हो गया इसी प्रकार से आपको इसको भी भरना है ठीक है समझ में आ गया बहुत सिंपल सा है पहला था तो यहां पर रोमन अंकों में ऐसे कर देना जैसे जैसे यहां पर लिखा था यह रोमन अंकों मे कहां हुआ था ये दानडी गुजरात में हुआ था कहां हुआ था तो ये दानडी गुजरात में हुआ था दूसरा था तो गुजरात कहां पर है ये ये गुजरात है ठीक है ये मैप आपको सारी चीजे आनना चाहिए कि कहां पर गुजरात है कहां ये है कहां ये सारी चीजे वीडियो में अच्छी तरीके से आप लोगों को बता दूँगा तो यह गुजरात में दान्डी जो है यहां पर ऐगे उसके वाद में पूरीज सुराज की मांग की गई तो कहां की गई थी यह भी आपको अच्छी तरीके से यहां पर लिख देना तो यह लाहोर में की गई थी अब लाहोर कहां है तो देखी यह पंजाब का एक प्रांत है और यह पाकिस्तान में है तो जो लाहोर है तो यह यहां पर हो गया अब लाहोर तो यह पर हो गया है तो य साहरी साहरी चीजे बताँगा उसके बांवे ऐस्तान जान में बाुजत्या कांड आयए,बहboys सिंपल साय कुछ से करने के बाद यहां पर अमरत सर क्या कर देना यहां से कर दिना अमरत और सर यहां पर ये कितना था चोद्धा था था तो ये 4 हो घुली अग़ाया श्वा अगरिश ? जहां दिसंबर 1920 Curry मैं महाराश्ण कर्दलशी एक है तो हमड़ोर महाराश्ट यह वाला है महाराश्थ की राजदा नहीं किया तो मुंबै इद्य tidig यहां पर था है तो यहां पर इस परकार से ऐसे कर देना और यहां पर ऐसे लिखích देना है नागपूर यह भी आपको लिख हो लोगा पांच नमबर आपके बिल्कुल लेना है एक वीडियो देख लेना उसमें आपको यह सारी चीजे याद कर लेना कि जम्मू कस्मीर कहां है उत्तर प्रदेश कहां है यहां पर महाराष्ट कहां केरल कहां यह सारी चीजे आपको अच्छी तरीके से आनना चाहिए तभी यह सारी चीजे भर पाओगे उसके बाद में आप चलते हैं यहाँ पर दूसरे मैं में यहाँ पर यह जो आता है इस प्रकार से देखें यहाँ पर निमलखित इस्तानों को भारत के दिये गए रेखा मानचितर यह चिन द्वारा आपको सही दरसाना नाम सही सही नाम और सही अंकन के लिए आपको यहाँ पर आधे आध आपको क्या करना है और यहां पर यह पहला था तो यह पहला कर देना ठीक है इसी प्रकार से करना है जो तो चिन्न बनाए सेम इसी प्रकार से यही चिन्न बनाना है तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे यह आपको ध्यान रखना है उसके बाद में काफी का सबसे बड़ा उत्पादक राज यह चिन्न द्वार आपको धरसाना है तो देखें काफी का सबसे बड़ा उत्पादक रा आ यहां पर सबसे ज्यादा क्या है काफिर अपादिक राजीं शब्से ज्यादा, उसके पाद में मूंग फ clinically का सबसे बड़ा पादक राजी काौनता इन चिन द्वाराब को द्रसना यह चिन जो बना ओसिट द़नाया तो यहां कही पर भी इसको ऐसे बना सकते हैं और ऐसे आपको लिख देना है गुज़ात, इस प्रकार सेलिख देना और तीसरा था तो यहां पर यह थीं सरा हो गया, ठीक है उसके बाद में चो था यहां पर उत्तր दक्ष्ड कलियारे का टर्मिनल, यहां पर इसटेशन इस च तो कन्या कुमारी या सिरी नगर कोई भी यहां पर इस चनिद्वारा आप लोग दर्सा सकते हैं तो यहां पर कन्या कुमारी कहा है तो यहां पर है केरल में है तो इसको इस प्रकार से करना ऐसे से करना उसके बाद में ऐसे कर देना है और यहां पर इस प्रकार से ऐसे एरो बन पड़क इहां पर उत्पादन राज इस चिनुद्वौरा को दरसाना वुआ ईंग तरि होता है यह भी आपको अच्छी तरीके से भरतीले महाराश्ट्र alone मैं अच्छी तो यह वाला है बहुँ सिम्ल सा जाएगा यह यहाँ पर पिंजाब यहाँ पर पंजाब यह इतना आपको अच्छी तरीके से यहाद कर लेना यही सबसे ज़्यादा आपके बोड़िक्जा में पूछा जाता है तो यह ध्यानक ना है मैंने सारी चीजे बता दिया आप लोगों को बता दूं कि क्या क्या आपको तयार करना है उतना ही आप लोग जो तयार कर लेते हैं तो आपके यहां पर दस नंबर विल्कुल सबस्ट्रिस से नंगरेस हो जाएंगे और इसी में से पूछा जाता है वह एस्थान जहां ताजमाहल इस्तित है तो कहां आगरा में में इस्तित है यह pan见 गांडिका जन्म हुआ तो कहां गवा दरस नम्ठ्रजाद में वा था वह स्थान जहां कोना का सूरी मंध्यात में है ये तो आप लोग अच्छी तरीकिसे जयानक ना। उसके बात में हुआ इस्थान जहाँ चंदर सेखर आजा था सहीद हुए थे। इलाहाबाद यूपी में है। उसके बाद में हुआ इस्थान जहां जलिया वाला वागत्या कांड हुआ था तो अमरसर पंजाब में है उसके बाद में हुआ इस्थान जहां भारती राष्टी कांगरेस का पर्थम अधिवेशन हुआ तो मुंबई महाराष्ट में है उसके बाद में भारती राष्टी पूर्तिमिल स्रिमको का सत्यागरा हुआ था अहमदाबाद गुजरात में वाहिस्तान जहां किसान सत्यागरा हुआ तो खेडा गुजरात उसके बाद में वाहिस्तान जहां सभिनय अग्यांदोलन गुजरात दान्डी में गुजरात में यह आप लोग दसो तयार कर लेना इस से यहां पर गेहूत पादक राज काफी मुंग फली और यह सारी चीजे आप लोग एक बार देख लेना वीडियो अच्छी तरीके से वह भी आप लोगों को याद हो जाएंगे तो उम्मीद करता हूं आप लोगों सारी चीजे समझ में आ गए होंगी ऐसे ही आपको यह आपक आपको फुल मारू मिलेंगे तो उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो के जादा जादा सेर कर देना अबाटी चनल पर पहले बार आए चनल को सब्सक्राइब भी कर लेना तो मिलते हैं अगले वीडियो में